हेलो दोस्तों दोस्तों स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Phataphat English की इस क्लास में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रेपोजिशन का पार्ट टेन। इसके पहले एज यूजुअल मैं स्टूडेंट्स के लिए दो पंक्तियाँ बोलता हूँ, तो आज भी बोलूँगा। कल का दिन किसने देखा है, कल का दिन किसने देखा है, आज का दिन भी खोएँ क्यों, जिन घड़ियों में हम हंस सकते हैं उन घड़ियों में रोए क्यों। देखिए दोस्तों, आपके पास जो आपका पास्ट है वो नहीं है, अभी आपके हाथ में प्रेजेंट है। इसलिए प्रेजेंट के अंदर आप जो भी एक्शन कर रहे हैं, यही प्रेजेंट के एक्शन आपका फ्यूचर डिसाइड करेंगे। ठीक है, सो प्रेजेंट में जी और प्रेजेंट में काम करें। खैर, preposition of place and position का डिस्कशन इस वीडियो में हम करेंगे दोस्तों। सबसे पहले एट के कुछ फिक्स यूजेस की बात करते हैं। जैसे होम के साथ एट प्रीपोजिशन आता है, एट स्कूल, एट यूनिवर्सिटी। इसके बाद एट का एक fix use at the age of होता है। दोस्तों ये क्वेश्चन बहुत आता है, हर कॉम्पिटेटिव एग्जाम में ये question most of the time पूछा जाता है। At the age of, at the airport, at the station, at the platform, ये भी फिक्स यूज है। At the party, at the function, at Rohan's. दोस्तों एट रोहन्स से यहाँ पर ये मतलब हुआ कि रोहन का घर, रोहन का घर, ये जो मैंने एपोस्ट्रॉफी, ये जो मैंने एपोस्ट्रॉफी लगाया है इसका मतलब होता है का, रोहन का घर। देखिए दोस्तों एपोस्ट्रॉफी एस, जैसे मैं एक एग्जांपल लिख दूं राम्स हाउस, इसका मतलब ये हुआ कि राम का घर। अब एक कॉन्सेप्ट समझिएगा, इसी कॉन्सेप्ट को मैं ऑफ से बनाऊं तो मैं इस नॉन लिविंग को पहले लेकर आऊँगा, मैं लिखूंगा हाउस ऑफ राम। अगर मैं इस एपोस्ट्रॉफी की जगह ऑफ का यूज कर दूं तो मैं ये जो दोनों नाउन हैं इन दोनों नाउन को मैं पलट देता हूँ, नॉन लिविंग को पहले लेकर आता हूँ, उसके बीच में ऑफ प्रीपोजिशन का यूज करता हूँ, फिर दूसरे नाउन का यूज करता हूँ। तो I was at Mohan's last night, यहाँ पर मोहन्स का मतलब दोस्तों मोहन के घर से है कि मैं लास्ट नाइट मोहन के घर में था। इसके बाद दोस्तों अब मैं एट के कुछ और यूजेस का डिस्कशन आपसे करना चाहूँगा, बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है दोस्तों। एट के सारे प्रयोग इस वीडियो में आप समझेंगे। एट का एक यूज दोस्तों एग्जैक्ट एड्रेस को शो करने के लिए किया जाता है। एग्जैक्ट एड्रेस को शो करने के लिए भी हमेशा एट का यूज किया जाता है। जैसे यहाँ पर आप एग्जांपल देखिए, he lives at 21 Devi Nagar, Vaishali Nagar, Raipur. ठीक है, यानी ये एक फिक्स एड्रेस है, इस एड्रेस को शो करने के लिए मैंने एट प्रीपोजिशन का यूज किया। एट का यूज दोस्तों आप सिंगल कंट्री, कोई भी सिंगल कंट्री हो, सिंगल टाउन हो, सिंगल विलेज हो, इसके लिए भी आप एट का, और सिंगल सिटी हो, इसके लिए भी आप यू एट का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं आपके सामने एक बहुत ही बेसिक सा एग्जांपल लिख दूं कि I live in India. तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इंडिया एक सिंगल कंट्री है, इसलिए मैंने इन का यूज किया, ठीक है, इसलिए मैंने इन का यूज किया। लेकिन यहाँ पर मैंने क्या बताया, single country, single town, single village और सिंगल सिटी के लिए तो मैं एट का यूज करता हूँ, लेकिन इंडिया यहाँ पर लार्जर स्केल है और लार्जर स्केल को दर्शाने के लिए मैं इन का यूज करता हूँ, ठीक है। लेकिन जो एट है इसका प्रयोग मैं single country, single town, single village के लिए कर सकता हूँ। जैसे मैं लिख दूँ कि I live At Jaipur, ये एक सिंगल सिटी हो गई, इसलिए मैंने यहाँ पर एट का यूज किया। दोस्तों अब अगला कॉन्सेप्ट, यदि मैं इसी चीज़ को दो के कॉन्सेप्ट, कॉन्टेक्स्ट में बात करूँ तो वहाँ पर आप छोटी चीज़ों के लिए जो स्मॉल थिंग्स है उसके लिए आप एट लगाएंगे और जो लार्जर थिंग्स है उसके लिए आप हमेशा इन लगाएंगे। जैसे मैं लिख दूं कि I live at Jaipur in India, तो यहाँ पर जब मैं दो प्लेसेस के कंटेक्स्ट में बात करता हूँ तो लार्जर प्लेस के लिए इन और स्मॉल के लिए आप एट का यूज करें, ये एट का बेसिक यूज है। अब मैं अगले कुछ और इंपॉर्टेंट यूजेस डिस्कस करता हूँ, देखिएगा दोस्तों। यदि मैं किसी भी स्ट्रीट, किसी भी रोड और किसी भी एवेन्यू की बात करूँ, ये एवेन्यू भी स्ट्रीट ही होता है, तो इसके लिए मैं हमेशा ऑन का यूज करता हूँ। यदि मैं किसी भी स्ट्रीट, किसी भी रोड, किसी भी एवेन्यू की बात करूं तो इसके लिए मैं हमेशा ऑन प्रपोजिशन का यूज करता हूं। जैसे मैं लिख दूं कि I live on fifth street, I live on fifth street, या मैं एक और एग्जांपल आपके सामने लिख दूं कि I live I live on Khar road, Khar road. यदि मैं किसी स्ट्रीट, किसी एवेन्यू, किसी रोड की बात करूं तो वहां पर हमेशा ऑन प्रपोजिशन का यूज किया जाता है। अब दोस्तों अगला कॉन्सेप्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें आप स्टार बनाएंगे और लिखेंगे home and the preposition, home and the preposition, बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है दोस्तों। होम शब्द के साथ किस प्रकार से प्रेपोजिशन आता है, इस कॉन्सेप्ट की चर्चा करेंगे, स्टार बनाकर लिखेंगे।
तो सबसे पहले यदि एक सेंटेंस में एक सब्जेक्ट आए, दोस्तों सब्जेक्ट क्या होता है? सब्जेक्ट होता है doer of the action. Subject की डेफिनेशन मैं लिख देता हूँ, सब्जेक्ट होता है डूअर ऑफ द एक्शन, किसी भी कार्य को करने वाला। और यदि मैं आपसे पूछूं कि ऑब्जेक्ट क्या होता है, तो ऑब्जेक्ट होता है रिसीवर ऑफ द एक्शन, किसी भी एक्शन को रिसीव करने वाला, receiver, receiver of the action. जो एक्शन आपने किया उसे रिसीव करने का जो भी काम करते हैं उसे ऑब्जेक्ट कहा जाता है। लाइक मैं एक एग्जांपल लिख दूं आपके सामने, I am teaching you. Teaching करने का काम कौन कर रहा है? मैं कर रहा हूँ। तो मैं यहाँ पर क्या हुआ, मैं एक सब्जेक्ट हुआ, यानी किसी भी काम को करना, डूअर ऑफ द एक्शन. और यू, मेरे द्वारा टीचिंग जो किया जा रहा है इसको रिसीव करने का काम आपके द्वारा किया गया, तो यू ऑब्जेक्ट हो गया और आप यहाँ पर रिसीवर हो गए। यही होते हैं दोस्तों सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की डेफिनेशन। खैर अभी मैं ज़्यादा दूर जाना नहीं चाहूँगा। और आप समझिए सब्जेक्ट, यदि सब्जेक्ट के बाद कोई भी वर्ब आए और यह वर्ब मोशन को दिखा रही हो, यह वर्ब मोशन को दिखा रही हो, यानी यह वर्ब मूवमेंट को दिखा रही हो। अब मोशन वाली वर्ब कौन-कौन सी होती हैं? मोशन की वर्ब होती है गो, मोशन की वर्ब होती है वेंट, मोशन की वर्ब होती है रीच, मोशन की वर्ब होती है रिटर्न और मोशन की वर्ब होती है अराइव। ये सभी ऐसी वर्ब हैं जो मोशन को दिखाने वाली वर्ब हैं। एक सेंटेंस में सब्जेक्ट आए, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आए और ये वर्ब मोशन या मूवमेंट को दिखा रही हो और उसके बाद होम शब्द आए, तो आप किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करेंगे। जैसे मैं आपके सामने एक एग्जांपल लिख दूं, देखिए आई वेंट टू होम, तो ये सेंटेंस दोस्तों अपने आप में रॉन्ग हो गया। हो सकता है आपको किताबों में इस तरह से लिखा हुआ मिल जाए I am, I went home या I am going to home, लेकिन ये सेंटेंस दोस्तों पूर्ण रूपेण रॉन्ग है, क्योंकि यहाँ पर होम शब्द आया और होम के पहले ये प्रीपोजिशन आ गया टू, लेकिन मैंने पढ़ा कि जब सब्जेक्ट के बाद कोई वर्ब आए और वह वर्ब मोशन को दिखा रही हो तो इसके बाद मैं होम शब्द जब भी यूज करता हूँ तो किसी भी प्रीपोजिशन का यूज नहीं करता हूँ। जैसे मैं दो सेंटेंस आपके सामने लिखता हूँ और आपको इस बात को आप नोट कर लीजिएगा दोस्तों कॉपी में। जैसे मैं एक बेसिक सा एग्जांपल आपके सामने लिखता हूँ, मैं लिख दूँ कि I am going to home और एक सेंटेंस लिख दूँ I am going home, I am going home. यदि मैं आपसे पूछूँ कि इन दोनों में कौन सा सेंटेंस सही है तो मोस्ट ऑफ द स्टूडेंट्स का जो आंसर होगा वो ये जो नाउन को डिटरमाइन करते हैं, और ये डिटरमिनर्स कोई भी पजेसिव एडजेक्टिव हो सकते हैं, कोई भी आर्टिकल्स हो सकते हैं, कोई भी डेमोन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव हो सकते हैं, ठीक है। तो अब जैसे मैं एक सेंटेंस लिख दूं कि ही returned to her home. तो इस कॉन्सेप्ट को समझिए, यहाँ पर होम शब्द आया, होम के पहले ये डिटर्मिनर आया और ये डिटर्मिनर के पहले आप प्रेपोजिशन का यूज कर सकते हैं। शर्त ये है कि इस होम के पहले कोई भी डिटर्मिनर्स आना चाहिए। अब होम शब्द को लेकर हम कॉन्सेप्ट नंबर थ्री डिस्कस करते हैं। एक उसके पहले मैं एक सेंटेंस आपसे डिस्कस कर लेता हूं जो एसएससी के अंदर आया हुआ सेंटेंस है। जैसे I return to home by bus last night, ये कॉन्सेप्ट एसएससी के अंदर आया हुआ का। दोस्तों एक शब्द है नाइट और एक शब्द इसी से और मिलता जुलता है नाइट। इस नाइट का अर्थ तो आपको पता होगा रात, लेकिन इस नाइट का अर्थ होता है दोस्तों योद्धा, ठीक है, योद्धा। खैर, I return to home by bus last night, ठीक है। अब यहाँ पर ये टू रॉन्ग हो गया क्योंकि ये रिटर्न जो है ये वर्ब ऑफ मोशन है, ये मोशन की वर्ब है और आपने पढ़ा है मोशन की वर्ब के बाद अगर होम शब्द आए तो उसके पहले यदि कोई डिटर्मिनर्स नहीं है तो आप किसी भी प्रपोजिशन का यूज़ नहीं करेंगे, ठीक है। तो ये सेंटेंस सही हो जाएगा, I return home by bus last night. अब होम शब्द को लेकर एक और कॉन्सेप्ट डिस्कस करते हैं दोस्तों। होम शब्द को लेकर तीसरा कॉन्सेप्ट नंबर सी लिखिएगा। कॉन्सेप्ट नंबर सी में हम होम को लेकर डिस्कस करते हैं। यदि एक सेंटेंस के अंदर सब्जेक्ट आए और वर्ब आए और यह verb not represent a motion, not represent a motion, motion को ना रिप्रेजेंट कर रही हो, not represent a motion, motion को नहीं दिखाए, तो आप वहां पर प्रेपोजिशन का यूज कर सकते हैं। तो आप वहां पर प्रेपोजिशन का यूज कर सकते हैं। जैसे मैं लिख दूं कि he works, he works from home, he works from home. यहाँ पर ये जो वर्क वर्ब है ये वर्ब मोशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रही है। जब होम शब्द डायरेक्ट आएगा वर्ब के बाद तो केवल जब वर्ब मोशन को रिप्रेजेंट करे तभी डायरेक्ट आएगा, बट यदि मोशन को रिप्रेजेंट ना करे तो वहां पर आप क्या करेंगे, जब कोई भी वर्ब मोशन को रिप्रेजेंट ना करे तो वहां पर आप प्रेपोजिशन का यूज कर सकते हैं। मैं ऐसा भी लिख सकता हूं कि अगर एक सब्जेक्ट हो उसके बाद बी वर्ब आए तो फिर आपको प्रेपोजिशन का यूज करना होगा यदि उसके बाद होम शब्द आए। देखेंगे कैसे। अब दोस्तों मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ बी वर्ब कौन सी वर्ब होती है। दोस्तों बी वर्ब इंग्लिश में स्पेशल वर्ब कहलाती है। बी वर्ब इंग्लिश में स्पेशल वर्ब कहलाती है क्योंकि यह एक सेंटेंस में मेन वर्ब का भी काम करती है और हेल्पिंग वर्ब का भी काम करती है, इसलिए इसको इंग्लिश में स्पेशल वर्ब कहते हैं। वी की कई फॉर्म्स होती हैं, जैसे यदि मैं कहूँ तो वी की फर्स्ट फॉर्म होती है इज़ एम आर और इसी बी की सेकंड फॉर्म मुझे देखने को मिलती है वाज वर और इसी वी की थर्ड फॉर्म देखने को मिलती है वीन। तो वी कब तो मेन वर्ब की तरह काम करती है और कब हेल्पिंग वर्ब की तरह, इस बात को समझेंगे। दोस्तों जब कभी is am are, was were और वीन के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म I N G आए तो वहाँ पर वी हमेशा हेल्पिंग वर्ब की तरह काम करती है। लेकिन जब is am are, was were और वीन के बाद कभी भी आपको कोई भी नाउन मिल जाए या कि कोई भी एडजेक्टिव मिल जाए तो वहाँ पर बी हमेशा काम करेगी मेन वर्ब की तरह। जैसे मैं लिख दूं कि he is intelligent, he is intelligent, he is intelligent, is be verb है। इस बी वर्ब के बाद ये इंटेलिजेंट एडजेक्टिव आया तो यहाँ पर ये जो बी वर्ब है ये काम कर रही है मेन वर्ब की तरह और इंटेलिजेंट एडजेक्टिव की तरह काम कर रहा है। इसे हम इंग्लिश में नाम देते हैं कॉम्प्लीमेंट। और एक टर्म आ गया दोस्तों कॉम्प्लीमेंट। कॉम्प्लीमेंट क्या करता है? कॉम्प्लीमेंट एक सेंटेंस को कंप्लीट करने का काम करता है। अभी बेसिक बात जानेंगे, किसी वीडियो में चर्चा करेंगे अबाउट कॉम्प्लीमेंट, कॉम्प्लीमेंट के बारे में। तो यहाँ पर मैं बी वर्ब की बात कर रहा था। जैसे मैं लिख दूं कि he was home last night, तो यहाँ पर बी वर्ब आई और बी वर्ब के बाद होम शब्द आया, तो यहाँ पर आप प्रीपोजिशन का यूज करेंगे। जनरली हम एट प्रीपोजिशन का यूज करते हैं। He was at home last night. इस तरह से दोस्तों हमने इस वीडियो में होम शब्द को लेकर कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट डिस्कस किए। अब दोस्तों हम अगले वीडियो में आपसे फिर कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के साथ मिलेंगे और कुछ और बेहतरीन बेहतरीन चीज़। दोस्तों ये प्रपोजिशन का पार्ट टेन है, सारे के सारे वीडियोज़ आप देख लें। अब मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टिल then take care. दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करिएगा। तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद दोस्तों।